पढ़िए बटाओ find the number of words with or without meaning which can be made using all the letters of the word again मतलब है वो words बताने हैं जो बन सकते हैं again से बोलिए again से कितने words बन सकते हैं कौन बताएगा कोई नहीं तो बोलो ना फिर लावड बोलो 5 factorial कोई repeat भी हो रहा है अपन 2 factorial भाई देखो एक दो तीन चार पांच 5 factorial, repeat कौन हुआ A, that is 2 factorial, solve को एसे 60 बोले आँ तो clear इप इस वर्ड़्स आर रिटन as in dictionary अगर इस वर्ड कम किस तरह arrange करे dictionary wise what will be the 50th word तो 50 वर्ड कौन से है जब dictionary wise arrange करो जब dictionary में arrange करेंगे तो क्या हो जाएगा बिटा जब मैं dictionary में arrange कर रहा हूँ तो पहले कौन से words आँगे A, फिर G, फिर I, फिर N, बोले आँ तो clear तो पहले निकालते हैं कि A से कितने words ने में पास फिर G से कितने, फिर I से कितने, फिर N से कितने words starting with A कितने words है जो A से शुरू है बताइए यहनि अगर first letter A fix कर दूँ first letter A कर दिया तो बाकि कितने के लिए चाहिए arrangement और, को repeat हो रहा है first letter A है तो इसलिके arrangement करनी है gain की को repeat नहीं हो रहा that is 24 बोले आथा क्लियर ओके, now words starting with G वो words कितने हैं, जो G से start हो रहे हैं विल्कुल first word G कर दिया right, इस बार first word क्या है मेरा जी, पहला word होगा है G, arrangement कितने की करनी है A, A, I, N की right तो क्या हो जाएगा 4 factorial upon में, repetition है कोई A, that is 2 factorial, solve for the 4 into 12 वा जाएगा इसी तरह इसका मतलब क्या हो, 24 का मतलब समझे इसका मतलब है 1 से लेकर 24 words 1 से लेकर 24 तक यह सारे words कौन से हैं, जो A से शे फिर next 12 का मतलब क्या हो, 25 से लेकर 36 तक, सारे words G से हैं, point clear हो रहे हैं Yes or No थोड़ा सा अचा हो रहे, ठेक है Word starting with I Word starting with I क्या हो जाएगा बटा 4 factorial upon 2 factorial, that is 12 क्या हो जाएगा बटा 37 से लेकर 48 यह हुआ ना कि first 24 words A से हैं फिर 25 से 36 words G से हैं, फिर 37 से 48 words कौन से हैं I से तो बटा 49th word कौन सा होगा N से, अब समझ आ रहे हैं बात 49th word क्या होगा, N पहला Interface कर दिया हमने Arrange कर इसको तरह, Dictionary wise Dictionary में आता है Arrange करना, Dictionary में क्या होता है, पाता है पहले आगे वाले alphabet आते हैं उसके बाद, पीशे वाले इन्हीं पहले कौन आ जाएगा Interfix कर दिया A, फिर A, फिर G, I Clear? 50th word क्या होगा, ध्यान से समझना N, A, A बटा, आखरी में इन दोनों की आप सी में क्या होते हैं, Interchange Ig अब बोलो clear confusion 50th word क्या होगा, खुद बताओ N, A, A, G आई है, अगला शब्त क्या होता है, जहां पर इन तीनों को fix करते हैं, इंका arrangement करते हैं आखरी में Change करना Start करते हैं, N, A, A, I, G, अगले वाले में इन तीनों को change करेंगे, N, A Clear किस किस को Clear? नहीं है Done? यह था chapter? हाँ जी जी, बेटा गबाब बताओ, 49th word N, A, G, I, A तो 50th word में क्या होता है, dictionary में dictionary पड़ी है कभी? आपने नहीं पड़ी, पुरानी वाली आप तो आशकरें सब्सक्राइब की dictionary है किस को मेनिंग देखना, महीं से देखता है पुरानी वाली dictionary में क्या होता है words को alphabetically लिखा जाता था पहले A से start होने वाले फिर B से इसमें भी क्या होता है? हाँ जिसमें पहले उसे पहले last के alphabets को हम क्या करते है? change करना, start करते जिसना मालों 51st हो तो क्या करेंगे हम सर्थ? अब इन तीनों का अपसी में arrangement change करेंगे clear? रांक वाले कोशन नोरे टान प्लीस